देखो यार, तुम लोगों की JELET 2024 की Rank card आ चुकी है और अब तुम लोगों की counselling process स्टार्ट होने वाली है। ऑलरेडी मैंने दो वीडियोस अपलोड कर दिए हैं काउंसलिंग रिलेटेड, तुम लोग उसे जाकर देख सकते हो, तुम्हें JELET 2024 की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और हाँ देखो, काफ़ी बच्चों की ड्रीम होती है उसे स्टेट गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज मिले ताकि उनकी वहाँ पर फी भी कम हो और उन्हें एक अच्छा प्लेसमेंट मिले। जब उनकी तीन साल की डिग्री कंप्लीट होगी, जब वो लोग लेटरल एंट्री के थ्रू सेकेंड ईयर में एडमिशन लेंगे, जब उनकी तीन साल के बाद कंप्लीट होगी कोर्सेज और वहाँ से जब उन्हें प्लेसमेंट लगेगी, तो बच्चों की भी ड्रीम होती है कि एक अच्छी जगह पर एक अच्छी कंपनी में प्लेसमेंट मिले और एक अच्छी पैकेज मिले। तो इसके लिए ज़रूरी है कि तुम लोग अच्छे से चॉइस फिलिंग करो अभी काउंसलिंग के टाइम, और तुम लोग जितनी अच्छी चॉइस फिल करोगे, जो ब्रांच को जितने अच्छे से लगाओगे, तुम्हें उतनी ही अच्छी कॉलेज मिलेगी और उतनी ही अच्छी ब्रांच मिलेगी। उसी के अकॉर्डिंग तुम्हारे आगे तीन साल की पढ़ाई वहाँ पर कंप्लीट होगी और उसके बाद उसी के अकॉर्डिंग तुम्हें प्लेसमेंट मिलेगी। तो इसीलिए जरूरी है कि तुम्हारी चॉइस फिलिंग अच्छे से होनी चाहिए। तो चलो इस वीडियो में मैं तुम्हें बता दूं किस किस गवर्नमेंट कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल है। जैसे तुम यहाँ पर देख रहे हो, जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज हो गई, कल्याणी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज हो गई, कुच बिहार है, फिर jadavpur university है। उन सारे कॉलेज के बारे में मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो एक एक करके सारे डिस्कशन मैं यहाँ पर करूंगा कि देखो, जब तुम्हें सीट्स पता नहीं होगी कि किस कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल है और किस ब्रांच में, तो तुम कैसे फिल करोगे चॉइस को। जब तुम फिल कर रहे होगे तो तुम्हें काफी प्रॉब्लम होगी। तो ये सारी चीजें तुम्हें पहले से जान लेने की जरूरत है। अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही हो, कैसे भैया चॉइस फिल करें, मेरे इस रैंक पे कौन सी कॉलेज मिल सकती है, तो तुम इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। तुम्हें यहाँ पर इंस्टाग्राम की आईडी दिख रही होगी, तुम जाकर इंस्टाग्राम पर सर्च करो और वहां से कांटेक्ट करो और मैसेज करो कि भैया ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, कैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो। तो देखो, इस वीडियो में मैं तुम्हें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बारे में बता दूं कौन कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल है। उसके बाद अगर तुम लोगों की डिमांड रहेगी तो कंप्यूटर साइंस या उससे रिलेटेड जो ब्रांच है, IT हो गई, ईसीई हो गई, या फिर सीएस के स्पेशलाइजेशन ब्रांचेस जो आजकल काफ़ी फेमस है और काफ़ी आगे फ्यूचर स्कोप बहुत अच्छी है और अच्छी इसमें प्लेसमेंट भी लगने वाली है इन सारे ब्रांचेस में, तो उसकी भी मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। जैसी तुम लोगों की डिमांड रहेगी तो तुम लोग इसके बारे में कमेंट कर देना एक बार। अगर उस पर्टिकुलर ब्रांचेस की भी अगर सीट मैट्रिक्स तुम्हें जाननी हो तो तुम नीचे कमेंट कर देना, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो चलो यहाँ पर मैं तुम्हें पहले बता दूं, कूच बिहार गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है जो कूच बिहार में, इसमें तुम देख पा रहे हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की ब्रांच में 20 सीट्स अवेलेबल है, वहीं मैकेनिकल में 33 सीट्स है। और जो तुम देखोगे सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में, जो सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच की लास्ट सीट मैट्रिक्स जो है ये सिविल इंजीनियरिंग की है, 32 सीट्स अवेलेबल है। वहीं ये जो लेदर टेक्नोलॉजी वाली कॉलेज है, government college of engineering and leather technology जो कोलकाता में है, इसमें इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल ब्रांच अवेलेबल नहीं है। तो काफ़ी बच्चों का ऐसा होगा कि ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है, इसमें भी ये ब्रांच तो मिल ही जाएगी। तो ये सारे डाउट्स को तुम्हें पहले से क्लियर रखनी होगी, कौन कौन से कॉलेज में कौन कौन सी ब्रांच अवेलेबल है, तुम्हें तुम्हारे रैंक के बेसिस पे उस पर्टिकुलर कॉलेज में वो ब्रांच मिलेगी या नहीं। हाँ, एक और इन्फॉर्मेशन मैं यहीं पर तुम्हें दे देना चाहता हूँ। तुम्हारी Rank card आ चुकी है तो I hope तुम्हें तुम्हारी मार्क्स और तुम्हारी रैंक पता होगी। तो तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म मिलेगी, तुम्हें डिस्क्रिप्शन खोलकर उस फॉर्म के लिंक पर क्लिक करनी है। तुम्हारे सामने कुछ इस तरह की फॉर्म खुलकर आ जाएगी, JELET 2024 Feedback Form. तो अब तुम्हें यहाँ पर क्या करनी है, चलो मैं तुम्हें यहाँ पर बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर तुम्हें तुम्हारी नेम को फिल कर देनी है। जैसे ही तुम नेम फिल कर दोगे उसके बाद नीचे तुम्हें आना है और यहाँ पर तुम्हें व्हाट्सएप नंबर को फिल कर देना है।
व्हाट्सएप नंबर को फिल करने के बाद तुम्हें क्या करनी है, तुम्हें जो भी मार्क्स आई है, सपोज तुम्हें यहाँ पर 32 मार्क्स आई है तो तुम्हें यहाँ पर 32 मार्क्स फिल कर देनी है। और इसके बाद फिर तुम्हें यहाँ पर रैंक उसी के अकॉर्डिंग फिल कर देनी है। सपोज तुम्हें 621 रैंक आई है तो यहाँ पर तुम 621 रैंक फिल कर दोगे। और उसके बाद जो है तुम क्या करोगे, नीचे तुम्हारी ड्रीम कॉलेज जो भी होगी तुम उसे फिल कर दोगे। सपोज तुम्हें पसंद हो जेयू यानी कि jadavpur university में तुम्हें कोई एक ब्रांच अवेलेबल हो जाए, या फिर फिर तुम्हें केजीसी पसंद है या फिर जेजीईसी में तुम्हें एडमिशन चाहिए, तो तुम यहाँ पर एक एक करके वो सारी कॉलेजेस के नाम को यहाँ पर लिख देना। कल्याणी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज हो गई या फिर जलपाईगुड़ी हो गई, जो पर्टिकुलर कॉलेज तुम्हें अच्छी लग रही होगी या फिर तुम्हें तुम्हारी ड्रीम कॉलेज होगी, तुम्हारी इस कॉलेज में एडमिशन हो जाए, तुम उसे फिल कर देना। उसके बाद यहाँ पर तुम्हारी ड्रीम ब्रांच जो भी होगी, तुम्हें जिस भी पर्टिकुलर ब्रांच में एडमिशन चाहिए, सपोज सिविल में हो गई, मैकेनिकल हो गई, या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग हो गई, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग हो गई, वो ब्रांच को यहाँ पर तुम लिख देना। और फाइनली तुम्हें कोई पर्टिकुलर तुम्हारी डाउट हो तो तुम यहाँ पर फिल कर देना उसे। सपोज भैया मेरे इस रैंक में क्या कॉलेज मिल सकती है, भैया ये कॉलेज में इस बार कैसी प्लेसमेंट रही है, या फिर भैया इस कॉलेज में ये ब्रांच अवेलेबल है या नहीं, ये सारी चीजें तुम यहाँ पर फिल कर देना। जैसे तुम ये सारे डिटेल्स को फिल करके सबमिट करोगे तो उसके बाद मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में तुम लोगों की सारे डाउट्स को ट्राई करूंगा सॉल्व कर देने का। अपकमिंग जो भी वीडियो होगी किसी एक पर्टिकुलर वीडियो में मैं ट्राई करूंगा तुम्हारे डाउट्स को सॉल्व कर देने की। तो चलो अब यहाँ पर देख लो नेक्स्ट कौन सी कॉलेज है, government college of engineering and textile technology, ये बहरमपुर में है और इसमें इलेक्ट्रिकल में 10 सीट्स अवेलेबल है और मैकेनिकल में 13 सीट्स अवेलेबल। देखो यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच अवेलेबल नहीं है। अगर कुछ अपडेट आती है, नई अपडेट, तो मैं तुम्हें अपडेट कर दूंगा। इसके लिए तुम्हें नीचे Whatsapp Channel के लिंक मिलेगी, तुम वहां पर उसे ज्वाइन कर। जैसे ही कोई नई ब्रांच आती है किसी पर्टिकुलर कॉलेज में, फिर किसी पर्टिकुलर कॉलेज में किसी ब्रांच में सीट्स ज़्यादा इंक्रीज की जाती है, तो मैं वो सारी चीज़ें भी तुम्हें बता दूंगा या फिर वहां पर तुम्हें अपडेट कर दूंगा। तो आप देखो जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज जो जलपाईगुड़ी में है, इसमें 20 सीट्स इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांच में है। वहीं मैकेनिकल में देखोगे तो तुम्हें 13 सीट्स दिखाई दे रही होगी और तुम सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में देख लो 15 सीट्स अवेलेबल है। तो अगर तुम्हारी रैंक अच्छी रही और तुम अच्छे से चॉइस फिल करोगे तो तुम्हारी इस पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन आसानी से मिल जाएगी और यहाँ से काफी अच्छी प्लेसमेंट होती है। I hope तुम्हें जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज के बारे में पता होगी। अगर तुम्हें नहीं पता है तो तुम नीचे कमेंट करना, मैं तुम्हारे लिए एक रिव्यू वीडियो भी बनाकर एक डिटेल में समझा दूंगा इस कॉलेज की प्लेसमेंट कैसी रही है, कौन कौन से कोर्स अवेलेबल है, तुम्हारी वहाँ पर क्या क्या फैसिलिटी तुम्हें अवेलेबल होने वाली है तुम जब कॉलेज जाओगे। अब देखो यहाँ पर कल्याणी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज जो नदिया में है, इसमें इलेक्ट्रिकल में 30 सीट्स अवेलेबल है, वहीं मैकेनिकल में 36 सीट्स अवेलेबल है और यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में कोई सीट्स अवेलेबल नहीं है, यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच अवेलेबल नहीं है। वहीं अब देखोगे तुम Ramakrishna Mahato government engineering college of Purulia में है, इसमें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांच में 16 सीट्स अवेलेबल है, वहीं पर मैकेनिकल में तुम देखोगे तो 25 सीट्स तुम्हें दिखाई दे रही होगी और सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में 27 सीट्स अवेलेबल है। देखो यार मैं बार बार बोल रहा हूँ, काफी बच्चों ने WBJEE की जो काउंसलिंग चल रही है, अब तुम्हें पता होगी जो 4 ईयर की इंजीनियरिंग की कोर्सेज होती है वहां पर बच्चों ने काफी मिस्टेक्स किया है, काफी बच्चों ने चॉइस फिलिंग में कम चॉइसेस को फिल किया था, जिसके कारण उन्हें कोई कॉलेज ही अलॉट नहीं हुई। कितने तो मॉपअप राउंड में जाकर भी उन्हें अब डर लग रहा है कि कोई कॉलेज मिल पाएगा या नहीं, या फिर उन्हें एक ईयर की गैप हो जाएगी। तो यार तुम इन सारी चीज़ों को ध्यान रखो और अच्छे से चॉइस फिल करो। कोई प्रॉब्लम हो रही तो तुम इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट करो और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, लेटेस्ट अपडेट तुम्हें यहाँ पर मिलती रहेगी। तो अब देखो मैं यहाँ पर कुछ यूनिवर्सिटीज़ के बारे में भी तुम्हें बता दूं, कौन कौन सी यूनिवर्सिटी में किस ब्रांच में कितनी सीट्स अवेलेबल है। तो सबसे पहले तुम देख लो आलिया यूनिवर्सिटी जो न्यू टाउन में है। देखो यार क्या होती है ना स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज की, तुम्हें यहाँ पर फी काफ़ी कम लगेगी और तुम्हारी पढ़ाई काफ़ी अच्छे से कंप्लीट हो जाएगी और अच्छी जगह प्लेसमेंट भी तुम्हें मिलेगी। वहीं प्राइवेट कॉलेज में तुम जाओगे तो छः लाख, सात लाख, आठ लाख रुपए तक फीस चली जाती है आराम से चार साल की कोर्सेज की, जो काफ़ी बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते। इसलिए अधिकतर बच्चों का होता है कि उन्हें एक गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए किसी भी पर्टिकुलर ब्रांच में, उन्हें एक अच्छी प्लेसमेंट मिले जब उनकी कोर्सेज कंप्लीट हो। तो देखो आलिया यूनिवर्सिटी जो है न्यू टाउन में, इसमें इलेक्ट्रिकल में टू सीट्स है, वहीं मैकेनिकल और सिविल में भी टू टू सीट्स अवेलेबल है। वहीं अगर तुम देखोगे विधान चंद्र कृषि विश्वविद्यालय और जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी में जूट एंड फाइबर टेक्नोलॉजी की जो भी डिपार्टमेंट है, इसमें ये इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग की कोई सीट्स वाली चीज़ें नहीं है। यहाँ पर इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल ब्रांचेज अवेलेबल नहीं है। अब देखो तुम jadavpur university में आ जाओ, ये ड्रीम कॉलेज होती है कोलकाता के स्टूडेंट्स की। हर एक बच्चे जब WBJE या फिर जेलेट की एग्जामिनेशन दे रहे होते हैं तो उनकी एक ड्रीम होती है कि jadavpur university में उन्हें एडमिशन मिल जाए, क्योंकि इस कॉलेज की प्लेसमेंट बेस्ट है, यहाँ की एकेडमिक्स बेस्ट है, फैसिलिटी हो गई, यहाँ पर तुम्हें हॉस्टल मिलेगी या फिर तुम्हारी कोर्सेज की जो फी होगी वो भी काफ़ी कम होगी। इसलिए हर एक बच्चे की ड्रीम होती है कि इस पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। तो देखो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 17 सीट्स अवेलेबल है, वहीं मैकेनिकल में 12 सीट्स अवेलेबल है और सिविल इंजीनियरिंग में 15 सीट्स अवेलेबल है। तो देखो यार सीट्स काफ़ी कम है, तुम जितनी अच्छी चॉइस फिल करोगे उतनी ही आसानी से तुम्हें कॉलेज मिलेगी अगर तुम्हारी रैंक उस अकॉर्डिंग होगी तो। अब देखो यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी बर्धमान में जो सीट्स है इलेक्ट्रिकल में 57 सीट्स है, वहीं सिविल इंजीनियरिंग में 59 सीट्स अवेलेबल है। यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच अवेलेबल नहीं है। तो तुम्हें इसी अकॉर्डिंग चॉइस को फिल करनी है ताकि तुम्हारी एक अच्छी कॉलेज मिल पाए और तुम्हें एक अच्छी ब्रांच भी मिल पाए। तो I hope तुम्हें इस वीडियो से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी और तुम्हें आगे भी आने वाले वीडियोस में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो तुम इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और तुम इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट करो। अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो नीचे भी तुम कमेंट कर सकते हो। तुम्हारी अगर कोई जनरल डाउट है तो तुम इस वीडियो के नीचे ही कमेंट करो, मैं वहीं पर तुम्हारी रिप्लाई कर दूंगा और तुम्हारी डाउट्स को सॉल्व कर दूंगा। चलो thank you for watching this video. अगर ये वीडियो तुम्हें अच्छी लगे तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो, साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में।